नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है पॉन मिस्राफी के हिंदिग्यान वुग वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यबाद तो दोस्तों हाजीर हूं वापकी प्येज़ पी साइट लर्निंग सीरीज के पार्ट सिस्टीन के साथ इस वीडियो में आप सीखेंगे कि वापकी साइट पे टेक्ट स्प्रोलिंग कोड कैसे लगाते हैं और दोस्तों अगर आपने इस सीरीज का फ़र्ट पार्ट अभी तक नगी देखा है तो मैंने उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप सबसे पहले पुस्ट वीडियो को देख ल इस पर आपको क्लिक करके पीके हिंदिग्यांबुक चैनल को सस्क्राइब कर लेना है और यहां पर जो यह घंटे का आइकन आपको दिखाई देगा इस पर भी आपको क्लिक कर देना है जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे नीचे यहां आप्संस आएगा यहां पर इस पर आ । आपको मिलता रहे गा, तो दोस्तों मैंने अल्रेड यहां पर लोगिन कर लिया हुआ फी.com पर तो चलिए final mode पर क्लिक कर लेता हूं, इसके बाद आपको view mode पर क्लिक कर लेना है, इसके बाद यहां पर जो यह search बार है, इसके नीचे हमें text scrolling code लगाना है, तो drop down menu यह उपर, आपको क्लिक कर लेना है और एक HTML templateHay Blair eleg quasi or यहाँ पर इसे बंद कर देना है, इस तरह से और यहाँ पर जो भी Moscow सब्सक्राइब कर लिए डिके कर लोगए तो मैं ने It Syn reciproc कर लेता हूँ सब्सक्राइब करी हाँ डाइबrique से position set कर सकते हैं और यहां पर ok पर click कर देना है अब मैं बैक करके इसे refresh कर लेता हूं तो आप देख सकते हैं कुछ की सतरे से यह code यहां पर scroll कर रहा है आप इत्मी class भी लगा सकते हैं और इसका color भी जैसा चाहें वैसा राख सकते हैं अब चलिए मैं इसे यहां पर item पर click कर लेता हूं और edit पर click कर देता हूं दोस्तों मैंने already आपको दो scrolling जो है text code हमने दे दिया है उनका link नीचे description में आप वहां से download कर लेजिए तो चलिए मैं first वाला सबसे पहले open करके और इसे all select करके copy कर लेता हूं आप भी download करने के बाद all select करके copy कर लेजिए और ला करके यहां पर इसे remove कर देना है आप manually चाहें तो manually भी यहां पर character scrolling code जो है design कर सकते हैं चलिए मैं यहां पर paste कर कर देता हूं यह वाला और यहां पर open edit पर click कर देता हूं अब चलिए मैं view mode पर click कर देता हूं तो आप देख सकते हैं यहां पर कुछ किस तरह से हमारा code जो है वह scroll कर रहा है यहां पर जो हमने type किया है already पहले से वह यहां पर दिखाई दे रहा है अब अगर आपको इसका color change करना है तो आइटम पर click करके इसी code को आपको edit कर देना है और यहां पर आपको दिखाई देगा यहां पर जो इसका color है यह blue यहां पर है तो चलिए मैं इसका color कोई दूसरा कर देता हूं मैं इसका brown color कर देता हूं ब्राउन और यहां पर edit पर click कर देता हूं अब चलिए view mode पर click कर लेता हूं देखते हैं तो देख सकते हैं इसका जो color है यह brown हो गया है तो अब अगर आपको दूसरा code लगा करके मैं चलिए दिखा देता हूं अगर आप उसे भी चाहें तो यूज कर सकते हैं तो सबसे पहल कोड मैं यहां पर copy कर लेता हूं इस तरह से और इसे select करके copy कर लिया यहां पर ला करके आपको paste कर देना है अब यहां पर edit पर click कर देना है तो चलिए view mode पर click करके मैं यहां पर देख लेता हूं कि यह code किस तरह से लग रहा है आप देख सकते हैं कि कुछ किस तरह से Changes करना है और यह जो है इसका background color change करना है तो walk edit निफिक कर लेता हूं और यहाँ पर यह फस्ट वाला ragground यहां पर जो रेट है तो मैं यहाँ पर कर देता हूं line color वहिस्थ यह ने चेंज कर दिया अब अब अगर आपको इसके background का color change करना तो आपको यहां नीचे स्क्रोल करके आना होगा यहां पर देख सकते हैं यह बैग्राउंड यहां पर लिखा हुआ है तो इसका यह वाला कलर है यहां पर तो मैं यहां पर इस वाले कलर को यहां से हटा देता हूं और यहां पर मैं कलर कर देता हूं मजेंचा इस तरह से और य ग्राउंड का कलर जो है ये मजेंटा कर दिया है उन्डे आदी तो इस तरह से आप इसका कलर जो है मैंज कर सकते हैं तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही नेक्स वीडियो में आप सीखेंगे वह आपकी साइट पे इमेज स्क्रोलिंग कोड कैसे लगाते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजे और अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजे और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो अभी पीके हिंदी यान्बुक चैनल को सस्क्राइब कर लीजे और बेल आइकन को भी दबा दीजे ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे थैंक्स फार वाचिंग तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही जल्द ही हाजिर होंगे नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिंद बंदे मातरम